Hyundai Venue, जो कि Hyundai का एक sub 4 meter SUV भी है इंडियान मारकेट पर इस गाड़ी को इंडिया में कभी अच्छा कासा पसंद किया आता है एंड का इस भी रिसेंटली इंटरनेशनल मारकेट पर Hyundai Venue का एक New Generation को फूल के अफ्लोग रैप के अंदर टेस्ट करते हुए देखा गया है जिसका Spice Horts आप लोग अपने स्विंग के उपर फिलाल देख सकते है इस गाड़ी का Front Profile का लिया गया Spice Hort के और अगार देखा जाए तो जो समझ में आता है कि इस गाड़ी का New Generation का जो Front Faceya का डिजाइन होगा वो New Generation Hyundai Elkazar एंड क्रेटा जैसा ही होने वाला है बादबा की Rear Profile का भी आप लोग एक Spice Hort यहाँ पर देख सकते हैं जहाँ पर आपको New LED Tail Lamps दिख जाएगा एंड इस गाड़ी का Front Profile में आपको Split Head Lamps, Larger Front Grill एंड LED DRLs बगरा भी ओफर किया जाएगा बादबा की New Generation Hyundai Venue का Interior का भी एक Spice Hort हम लोग के सामने आया है जहाँ पर आप लोग इस गाड़ी का Sears बगरा देख सकते हैं जो की थोड़ा सा New Design के साथ आएगा और New Generation Venue का जो Dashboard होगा उसमें भी आपको Maybe Visible Changes देखने को मिल सकता है बादबा की Mechanically Hyundai Venue New Generation जो है वो बिल्कुल Same to Same रहेगा Current Model जैसा ही मतलब Current जो Engine Options उफर किया जाता है वोई Same Engine Options को ही Continue किया जाएगा Currently इस गाड़ी के साथ में आपको एक 1.0L का Turbo Petrol Engine एक 1.2L का Naturally Respirated Petrol Engine एक 1.5L का Diesel Engine उफर किया जाता है तो वोई Same Engine Options को ही Continue किया जाएगा New Generation में और कुछ New Features को भी Add कर दिया जा सकता है जैसे Adds जैसे Features हो गया जो कि अभी Trendy Features चल रहा है तो ये सब Features थोड़ा बहुत Add-on हो सकता है बादबा कि इस गाड़ी का इंडिया में जो Launch है वो साथ से 2026 का End तक हो सकता है इंडिया में And Prices बगरा जो है वो Current Model से लगभग 15-20,000 या फिर 30,000 तक बढ़ सकता है जो कि फिलाल Expectations है आज की इस वीडियो में तो बस इतना ही जल्द ही मिलते हैं किसी नेश वीडियो में वीडियो चला लगे तो ज़र से वीडियो को एक लाइक कर देना और Comments करके बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भोलना अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी क्या भी हमारे चैनल को सब्स्ट्राइब करके उस बिल आकोन को दबा देना आपको हमारे चैनल पर ही मिलता रहेगा जय हिंद जय भारत